स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस के chapter nine respiration in organism में Animals में respiration के बारे में जानेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक हुआ respiration in Animals. पिछले वीडियो में हम लोगों ने मनुष्यों में respiration के बारे में पढ़ा था कि कैसे सिस्टम होता है, पूरा प्रोसेस कैसे चलता है, है ना। इस वीडियो में हम लोग एनिमल के respiration के बारे में जानेंगे। ठीक है, जैसा कि आपको मालूम है बेटा कि respiration करने के लिए हम हर जीव में क्या होता है, मनुष्यों में रेस्पिरेटरी ऑर्गन पाए जाते थे, पाए जाते थे ना। उसी तरह से अलग-अलग Animals में जो है अलग-अलग प्रकार के रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है श्वसन प्रक्रिया के लिए पाए जाते हैं। ठीक है, और ये जो respiration का मैकेनिज़्म होता है वो कुछ जानवरों में तो बहुत ही सिंपल तरीके से होता है, लेकिन कुछ Animals में बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से होता है। मनुष्य में कितना कॉम्प्लेक्स था, है ना, जटिल प्रक्रिया है, कितना सब रिएक्शन और कितने कितने ऑर्गन से गुजर के फिर ब्लड में जाता है, फिर सेल में जाता है, कितना काम जटिल काम होता था, है ना। तो अलग-अलग Animals में अलग-अलग रेस्पिरेटरी ऑर्गन होते हैं। किसी में जो respiration का पूरा सिस्टम होता है, मैकेनिज्म होता है, काम करने का तरीका तो बहुत सिंपल दिखता है, और किसी में बहुत ही कॉम्प्लेक्स दिखता है। ठीक है, तो आइए जानते हैं अलग-अलग Animals में उनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन और उनके मैकेनिज्म के बारे में। सबसे पहले जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो सेल, सेल सरफेस है, यानी कोशिका का, को, कोशिका की सतह जो है एक रेस्पिरेटरी ऑर्गन है। और ये जो रेस, ये रेस्पिरेटरी ऑर्गन है ये यूनिवर्सल ऑर्गेनिज्म, एक कोश के जीवों जैसे अमीबा और पैरामीशियम में पाया जाता है। ठीक है, जिसके द्वारा यानी सेल सरफेस के द्वारा ये जो है अपनी बॉडी के सरफेस के द्वारा respiration करते हैं। ठीक है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड यहीं से कार्बन ऑक्सीजन यहीं से एंटर करता है और कार्बन डाइऑक्साइड यहीं से बाहर निकलता है। ठीक है, और ये पूरा प्रोसेस जो है वो डिफ्यूज़न की प्रक्रिया के द्वारा होता है। जबकि कुछ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे अर्थवॉर्म, टीच, ठीक है, इनमें भी स्किन के द्वारा ही जो है वो respiration का प्रोसेस होता है। ठीक है बच्चों, अब आइए जानते हैं दूसरे और सेल रेस्पिरेटरी ऑर्गन के बारे में। तो बच्चों, हमारा जो अगला रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो है एयर होल्स। ठीक है, ये एयर होल्स जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है ये कुछ इंसेक्ट जैसे कि ग्रास ऊपर है ना, कॉकरोच, इनमें पाए जाते हैं। ठीक है, और इन एयर होल्स को हम लोग स्पेरिकल्स भी कहते हैं, जो इन इंसेक्ट की बॉडी के पर उपस्थित होते हैं। इन्हीं स्पेरिकल्स यानी एयर होल्स की मदद से एयर जो है वो बॉडी के अंदर जो है एंटर करता है और यहीं से बाहर निकलता है। ठीक है, अब ये जो एयर होल्स होते हैं ये बॉडी के हर पार्ट में जो है वो एक रेस्पिरेटरी ट्यूब के नेटवर्क के द्वारा जो है वो फैले हुए होते हैं और जो है वो ऑक्सीजन को बॉडी के अलग अलग हिस्सों तक पहुंचाते हैं। ठीक है, और ये जो नेटवर्क होता है रेस्पिरेटरी ट्यूब का, इसको हम ट्रैकी कहते हैं। यही ट्रैकी आगे चल करके फाइन ब्रांचेस में, मतलब बहुत पतले पतले ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, जिनको ट्रैकियोलस कहते हैं। और ये पूरा एक सिस्टम बन जाता है इंसेक्ट की बॉडी में, जिसे हम ट्रैकियल सिस्टम कहते हैं। इन्हीं ट्रैकियल सिस्टम की मदद से इंसेक्ट के सेल्स में जो है ऑक्सीजन जो है वो डिफ्यूज़ होती है ट्रेकियोलस के द्वारा, और यहीं से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ट्रेकियोलस से होते हुए, ठीक है, ट्रैकी तक पहुंचती है और ट्रैकी से जो है फिर एयर होल्स के द्वारा ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाती है। तो इस तरह से पूरा ट्रैकियल सिस्टम एयर होल्स की मदद से काम करता है इंसेक्ट में। ठीक है, आइए अब हम जानते हैं हमारा तीसरा रेस्पिरेटरी ऑर्गन गिल्स के बारे में। प्यारे बच्चों, गिल्स जो होता है वो स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर होता है रेस्पिरेटरी रेस्पिरेशन का फिश में। ठीक है, और ये स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर का मतलब होता है ये कंघी, जो हम बालों में कंघी करते हैं ना, उन कंघी जैसी स्ट्रक्चर होता है, दांत जैसे निकले रहते हैं। ठीक है, अच्छा, अब ये जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है गिल्स, जो स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर रखता है कॉम लाइक जैसा, ठीक है, इसमें बहुत सारे न्यूमरस तरह के, मतलब कई प्रकार के पतले पतले फिलामेंट होते हैं। ठीक है, जिसमें ब्लड कैपिलरीज बड़ी मात्रा में उपस्थित रहता है। ठीक है, अब ये जो ब्लड कैपिलरीज हैं <clears throat> ये क्या करते हैं, जब जब गिल्स के ऊपर से पानी फ्लो करता है तो उसमें पानी में ऑक्सीजन होता है, तो ये ऑक्सीजन जो है, ये कैपिलरीज जो गिल्स में रहती हैं, ठीक है, ये पानी से ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को इसी में डिफ्यूज़ कर देती हैं। ठीक है, और इस तरह से गिल जो है वो एक रेस्पिरेशन का ट्री सिस्टम रेस्पिरेशन का काम कर, का, करता है किसमें, मछलियों में। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो गिल्स है रेस्पिरेटरी ऑर्गन काम करता है। आइए जानते हैं हम अगला अपना जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है जिसे हम क्या कहते हैं, लंग्स, उसके बारे में जानते हैं। प्यारे बच्चों, जो हमारा अगला रेस्पिरेटरी ऑर्गन लंग्स है वो जनरली जो है मैमल्स, बर्ड्स जो है इनके द्वारा में पाया जाता है और ये उनके द्वारा लंग्स करते हैं। इसके अलावा एम्फीबियन जैसे कि जो ज़मीन और पानी दोनों में रहते हैं, जैसे मेढक, टोड, इनमें भी ब्रीथिंग के लिए उपस्थित रहता है। तो इस तरह से जो एम्फीबियन उनमें ड्यूल मोड उपस्थित रहता है ब्रीथिंग के लिए। ये इनमें इनमें ये पानी में जब रहते हैं तो स्किन के द्वारा ब्रीथ करते हैं, लेकिन जब ये सरफेस पे आ जाते हैं यानी लैंड पे आ जाते हैं तब ये लंग्स की मदद से ब्रीथिंग करते हैं या फिर रेस्पिरेशन करते हैं। ठीक है बच्चों, इसके अलावा जो अर्थवार्म के बारे में बता ही चुका हूँ कि अपने स्किन से जो है वो ब्रीथ करने का काम करते हैं, ऑक्सीजन के एक्सचेंज का, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सचेंज का काम करते हैं। ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है सेल्स इसी स्किन की मदद से बाहर निकलती है और ऑक्सीजन इसी की मदद से जो है वो एंटर करती है। ठीक है, तो तो इस तरह से इनका जो स्किन है वो मॉइस्ट होता है। ठीक है, नमी वाला थोड़ा होता है। I hope आप लोगों ने Animals में रेस्पिरेटरी ऑर्गन और उनमें respiration के मेथड को अलग-अलग Animals में पढ़ा और समझा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्लांट में respiration के बारे में पढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।